जी जनाब, हैप्पी ट्यूसडे। अच्छा, आज फेडरल रिजर्व के चेयर जेरोम पावल ने एक और स्पीच दी एक इवेंट में वाशिंगटन में, जहाँ पे मार्केट एक्सपेक्ट कर रही थी कि शायद वो कोई हॉकिश टोन में बात करें, क्योंकि दो दिन पहले जॉब्स रिपोर्ट जो आई है यूएस में दैट वाज अनएक्सपेक्टेडली हायर, यानी कि एक्सपेक्टेशन थी हंड्रेड थाउजेंड की जॉब्स की जनवरी के मंथ में, लेकिन जो रिपोर्ट आई है वो ये बता रही है कि फाइव हंड्रेड थाउजेंड से ज़्यादा की जॉब्स जो हैं अवेलेबल हैं मार्केट के अंदर। तो उसके बाद से मार्केट एक्सपेक्ट कर रही थी कि शायद अब जेरोम पावल अपनी स्ट्रेटजी चेंज करें और हो सकता है रेट हाइक दोबारा से स्टार्ट करें या एग्रेसिव कर दें मज़ीद, क्योंकि उन्होंने पिवट की तो बात की नहीं थी। और अगर हम जो ट्रेजरी यील्ड्स देखते हैं टू इयर्स की या टेन इयर्स की, दो दिन में लास्ट वो स्पाइक की एकदम। और फिर जब आज उन्होंने अपनी स्पीच शुरू की तो उसमें उन्होंने डिसइन्फ्लेशन का जिक्र किया, जिसके बाद मार्केट ने एकदम से रैली पकड़ी, ग्रीन हो गई मार्केट। और उन्होंने कहा था कि डिसइन्फ्लेशन का प्रोसेस जो है वो स्टार्ट हो चुका है, लेकिन it will take some time, यानी कि उनके मुताबिक it will take the entire twenty twenty three to continue the disinflation process, और उसके बाद जाके इन्फ्लेशन जो है वो उनके टारगेट लेवल में आएगी। और फिर उन्होंने बाद में ये भी वजाहत किया है कि वो इन्फ्लेशन का डाटा भी कंटिन्यू मॉनिटर करते रहेंगे और जॉब्स नंबर, अगर जॉब्स कंटिन्यूली कंटिन्यूसली स्ट्रॉन्गर रिपोर्ट के तौर पे आती रहीं, that means economy is able to absorb these rate hikes and फिर उनको जो है वो रेट हाइक्स जो है वो स्टॉप करने की ज़रूरत नहीं है। और जो कि सेंस भी करती है बात, अगर इकॉनमी जो है रेजिलिएंट है, जो अब तक काफ़ी रेजिलिएंट नज़र आई है, हालांकि हमें टेक सेक्टर में काफ़ी जॉब लॉसेज नज़र आ रहे हैं। आज जूम ने ऐलान किया है ऑलमोस्ट फिफ्टी परसेंट रिडक्शन वर्कफोर्स, कल डेल ने अनाउंस की थी फाइव परसेंट रिडक्शन। तो ये बड़ी बड़ी टेक कंपनीज तो ले ऑफ कर रही हैं और इसका जो इम्पैक्ट है नंबर्स में वो आते आते टाइम लगेगा, क्योंकि एक लैग एलिमेंट होता है ना डाटा का। तो एक खदशा ये भी है कि पावल जो है वो ओवर टाइटनिंग करके एकदम से रिसेशन ट्रिगर कर दे, लेकिन जो दूसरे डाटा आ रहे हैं जैसे जॉब्स नंबर्स हैं या सी पी आई अभी भी जो है वो स्लोली नीचे आ रहा है, तो उससे पता चल रहा है कि मार्केट में अभी भी जो है स्ट्रेंथ है जिसको ये जो है क्रश करना चाह रहे हैं। तो एनीवे जो उनकी टोन थी आज वो न्यूट्रल थी, जिसकी वजह से मार्केट ने दोबारा से ग्रीन कलर पकड़ा है और उसके बाद मार्केट रिकवर हुई है। लेकिन मेरे हिसाब से ये सारी बेयर मार्केट रैलीज़ हैं और बॉटम अभी तक इसका टच नहीं हुआ, हो सकता है बॉटम टच हो गया हो, लेकिन वो यहाँ से साइडवेज मूव मूवमेंट करे, क्योंकि जो अदर इंडिकेटर्स हैं वो तो सारे के सारे रिसेशनरी हैं। यील्ड कर्व अभी भी इन्वर्टेड है और बाकी जो ले ऑफ्स हो रहे हैं कंपनीज़ के अंदर, कल वो जो टाइसन फूड्स की न्यूज़ आई है वो तो खैर टेक कंपनी नहीं है, लेकिन उनके भी फाइनेंशियल्स काफ़ी ख़राब हुए हैं। तो अदर साइंस जो हैं वो भी रिसेशनरी हैं, but we will have to see and find the data. तो ये बेयर मार्केट रैली है, ख्याल रखिएगा।